हेलो एवरीवन, तो हम लोगों ने हमारे लास्ट लेक्चर में स्टार्ट किया था motion under the influence of central forces, जिसमें कि हम लोगों ने सबसे पहले central forces के बारे में देखा था, what is exactly a central, central force is. फिर, अ, central force के अंदर किस तरह से motion होता है किसी भी पार्टिकल का, और उस चीज़ में हम लोग क्या है कि उसके बारे में, कि पार्टिकल के motion के बारे में ही ज़्यादा इंटरेस्टेड है जबकि वो किसी भी फोर्स के अंदर हो। तो उसमें हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से जो एनर्जी है, पार्टिकल की एनर्जी, वो आती है, किस तरह से उसका एक्सप्रेशन निकलता है। हमने मैकेनिकल एनर्जी या टोटल एनर्जी के बारे, बारे में बात की थी, जिसमें हमारे पास kinetic energy and potential energy आई थी। और ये जो हम लोगों ने motion जो देखा था वो motion आर और थीटा के फॉर्म में लिया था, और हम एक्सप्रेशन पे आए थे कि अगर हम, आ, motion के बारे में जानना चाहें तो हम क्या कर सकते हैं, R theta E L R naught और थीटा नॉट की वैल्यू को जाने तो पूरे के पूरे motion को निकाल सकते हैं। अब हम लोग डायरेक्टली आज जो बात करने वाले हैं, हम लोग बात करने वाले हैं इक्वेशन ऑफ trajectory या motion के बारे में। अब हमने ये देखा था कि ज़्यादातर जो प्रॉब्लम्स हैं central force में, उसमें trajectory या किस पाथ पे वो चलता है वो उसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं हम लोग। अब ये कैसे निकाल सकते हैं हम लोग, जो है उसमें ये इस तरह से निकाल सकते हैं कि अगर हमारे पास कोई ऐसा एक्सप्रेशन हो या रिलेशन हो थीटा और आर के बीच में, तो उस रिलेशन से हम लोग आराम से निकाल सकते हैं। अब ये जो है इसमें जो हम लोगों ने लास्ट टाइम में हमारी इक्वेशन नंबर 11 एंड 12 देखी थी, जिसमें कि अगर हम लोग टी एलिमिनेट कर दें तो आराम से हम लोग क्या कर सकते हैं, उसकी इक्वेशन आराम से निकाल सकते हैं। जैसे कि हमारे पास ये इक्वेशन नंबर 11 थी, इस इक्वेशन नंबर 11 से हम लोग आराम से क्या कर सकते हैं, trajectory या इक्वेशन ऑफ motion आराम से निकाल सकते हैं। इक्वेशन नंबर 12 है, इस इक्वेशन से भी हम आराम से निकाल सकते हैं। प्लस हमारे पास ट्वेल्व ए, ये जो d theta by D T L upon, ये जो इक्वेशन है, हम इसको ट्वेल्व ए के अगर फॉर्म में लिख लें तो इन दोनों इक्वेशन से हम लोग आराम से इक्वेशन निकाल सकते हैं। ठीक है, तो अब क्या किया हम लोगों ने, सबसे पहले हम लोग करते हैं कि, अ, डिवाइड करते हैं, अ, ट्वेल्व ए को बाय इक्वेशन 11। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोगों ने डिवाइड किया इक्वेशन ट्वेल्व ए को बाय 11। अगर डिवाइड किया तो ये हो जाएगा d theta divided by D R.
ठीक है, वो था d theta by d t और वहाँ से d r by d t, तो d t d t cancel हो गया, d theta by d r बचा हमारे पास। दिस इज इक्वल्स टू क्या, अब ये जो इक्वेशन है इस इक्वेशन में देखें तो उसमें हमारे पास हम लोगों ने ट्वेल्व ए को डिवाइड किया ही है, तो ट्वेल्व ए में टॉप मोस्ट में L upon M R square था, तो ये डायरेक्टली लिख देते हैं न्यूमरेटर में L divided by M R square divided by दूसरी इक्वेशन आ गई इलेवन, इलेवन वाली इक्वेशन बोल रही है two upon M within bracket E minus V R minus of L square divided by twice of M R square, और इस पूरी इक्वेशन का under root one by two. ठीक है, तो हम आराम से निकाल सकते हैं, क्या निकाल सकते हैं कि हमारे पास जो ये d theta by d r है इसको अगर हम लोग इंटीग्रेट करेंगे from theta to theta naught integrate करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, डायरेक्टली डी थीटा को इंटीग्रेट किया, उसमें लिमिट डाली थीटा से थीटा नॉट, तो थीटा माइनस थीटा नॉट, जैसे, जैसे कि हम लोगों ने हमारे लास्ट लेक्चर में लास्ट एक्सप्रेशंस निकाले थे कि हम लोगों ने यहाँ पर ये जो हमारे पास डी थीटा था L upon M R square d t, इस डी थीटा को इंटीग्रेट किया, जब इस डी थीटा को इंटीग्रेट किया from theta naught to theta तो ये थीटा माइनस थीटा नॉट हो गया। ठीक है, रेस्ट राइट हैंड साइड भी डिफ्रेंशिएट हो गई। सिमिलरली यहाँ पर भी हम d theta upon d r इसको इंटीग्रेट करते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास थीटा हम लोगों ने d theta as it is रहने दिया, डी आर उस तरफ लेके गए, तो हम लिख सकते हैं d theta is equals to L upon M R square divided by two upon M within bracket E minus V of R minus of L square upon twice of M square bracket off raise to power one by two D R. अब इस डी थीटा को इंटीग्रेट किया, जब इस डी थीटा को इंटीग्रेट करेंगे from theta naught to theta, तो ये जाएगा theta minus theta naught it is equals to L upon M. ठीक है, एल अपॉन एम कांस्टेंट है, बाहर आ गए, और अंदर बचा वन अपॉन आर स्क्वायर, और इसको हम लोगों ने इंटीग्रेट किया from R naught to R, और ऊपर हमारे पास one upon R square d R बचा, और नीचे सारे का सारा एज इट इज ये बचा two divided by M E minus V R minus of L square upon twice of M square, sorry twice of M R square है, twice of M R square, twice of M R square bracket off raise to power one by two. ठीक है, let it be equation number one. ठीक है, अब ये जो इक्वेशन नंबर वन है ये most general equation of trajectory है, जिसकी इनिशियल कंडीशन जो है ये क्या है, इक्वेशन ऑफ trajectory है trajectory है with the conditions, with the initial conditions. Initial condition कौन कौन सी हुई? <coughs> दैट मीन्स हम लोगों ने ये लिया t is equals to zero पे, t is equals to zero, theta is equals to theta naught लिया and r is equals to r naught लिया। अब हमारे पास ये जो कांस्टेंट है E एंड L, ये वाला कांस्टेंट E एंड ये वाला कांस्टेंट L जो है वो हम लोग फाइंड करेंगे, ठीक है। तो ये था हमारा इक्वेशन ऑफ trajectory. अब इसमें आगे चलते हैं। अब next is characteristics of characteristics of motion of particle, of motion of particle under the effect of, under the effect of central force, under the effect of, under the effect of central force. कि पार्टिकल के मोशन के जब उसके ऊपर central force लग रहा है किसी भी पार्टिकल के ऊपर, तो मोशन ऑफ द पार्टिकल के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगे। अब हमने ऑलरेडी देखा कि हमारी जो इक्वेशन थी कौन सी, एनर्जी की, टोटल एनर्जी की इक्वेशन जो थी ई, वो क्या थी, total kinetic energy plus potential energy. Kinetic energy थी half of M R dot square plus L square divided by twice of M R square, ये kinetic energy plus potential energy V R हो गया, ठीक है। अब ये जो हमारे पास टर्म जो है, कौन सी वाली term, L square divided by twice of M R square, इसको हम लोग L square divided by two I भी लिख सकते हैं। सॉरी यहाँ पर आर अगेन रह जाता है, ठीक है। तो आई क्या होता था, it is one upon M R square, या I is equals to M R square लिख सकते हैं हम लोग। तो ये जो टर्म जो हमारे ओरिजिनेट हो रही है, ये टर्म क्या है, एंगुलर मोशन ऑफ पार्टिकल से आ रही है, और हम इसको kinetic energy arising due to, अब इसको जो है इसको हम लोग बोल सकते हैं kinetic energy arising, kinetic energy arising due to centrifugal और सेंट्रीपिटल फोर्स, ड्यू टू सेंट्रीफ्यूगल और सेंट्रीपिटल फोर्स, ठीक है। अब आगे हम लोगों ने अज्यूम किया कि हमारे पास क्या है कि लेट एफ ऑफ सी, ठीक है। अब हमने अज्यूम किया लेट एफ सी जो है is centrifugal force, it is the centrifugal force, ठीक है। और हमारा L square divided by twice of M square जो है वो डिपेंड करता है, डिपेंड्स ऑन आर ओनली, सिर्फ और सिर्फ, अरे एम आर स्क्वायर सिर्फ और सिर्फ आर के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, एल के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। तो अब हम लोग लिख सकते हैं कि जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है it is integral of F C D R is equals to L square divided by twice of M R square. ये क्या चीज़ हो गई? ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक पर्टिकुलर पॉइंट पे एफ सी हुआ, उसको इंटीग्रेट करेंगे पूरे रीजन पे तो हमारे पास ये टोटल काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी, ठीक है, टोटल काइनेटिक एनर्जी। तो ये तो हम इंटीग्रेट करके ये निकाला, बट अभी एफ सी की वैल्यू निकालनी है हमको, तो ये जो इंटीग्रेट करके एफ सी को इंटीग्रेट किया ये आया, तो अगर मैं इसको डिफ्रेंशिएट करता हूँ तो मेरी इससे पहले वाली वैल्यू आती है जो कि एफ सी की वैल्यू है। तो एफ सी क्या कर सकता हूँ, F C is equal to D upon D R L square divided by twice of M R square. इसको डिफ्रेंशिएट करूँगा तो एफ सी की वैल्यू आ जाएगी, तो विच इज इक्वल्स टू, अब जो एल स्क्वायर और ट्वाइस ऑफ एम है वो कांस्टेंट है, वो बाहर आ गए, L square divided by twice of M as it is आ गए, बचा one upon R square. R square जब ऊपर जाएगा तो आर रेस्ट पर माइनस टू होगा, माइनस टू नीचे आ जाएगा, तो यहाँ पर हमारे पास माइनस टू पहले आ गया, तो जो R raise to power minus two है तो माइनस टू प्लस वन हो जाएगा, सॉरी माइनस वन हो जाएगा, माइनस टू माइनस वन कितना हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा, और वो R raise to power minus three जब डिनोमिनेटर में आएगा न्यूमरेटर से तो वो प्लस थ्री हो जाएगा, तो R raise to power plus three. ये सिंपल डिफ्रेंशिएशन हो गया वन अपॉन आर या वन अपॉन ए का। तो इन ऑल देखा जाए कि ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो जो एफ सी की वैल्यू है वो क्या निकलेगी, minus of L square divided by M R cube, ठीक है, ये हो गई सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ठीक है। अब ये जो है हमारी जो है let it be question number two, done. अब हमारे पास ये जो टर्म है थी L square divided by twice of M R square जो है, उसको हम बोल सकते हैं कि ये जो हमारे पास L square divided by twice of M square जो है ये क्या है, it is the potential energy, it is the potential energy, potential energy due to centrifugal force, due to centrifugal force that is L square divided by M R cube, ठीक है। ये पोटेंशियल एनर्जी है इस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं कि जो इफेक्टिव पोटेंशियल एनर्जी है, effective potential energy वो क्या हो जाएगी? That will be equals to L square divided by twice of M R square plus V R, it is equals to V E. ये जो है हमारी ये effective potential energy, that means this is equals to this, ठीक है। अब ये जो इफेक्टिव वर्ड जो है इसका मतलब क्या हुआ? अब पोटेंशियल एनर्जी देखा हम लोगों ने, पोटेंशियल एनर्जी हो गया, बट इफेक्टिव मतलब क्या हो गया? एक चीज़ होती है एक्चुअल, अगर कोई भी चीज़ या कोई भी टर्म ले, अगर मान लो कोई भी लेंथ ऑफ वायर लिए हम लोगों ने, ठीक है, तो लेंथ ऑफ वायर ले ली। अब उस लेंथ ऑफ वायर में एक पर्टिकुलर रेजिस्टेंस रहता है हर एक मटेरियल का, अगर वो कंडक्टिंग वायर है तो, तो वो उसकी एक्चुअल लेंथ होगी। फॉर एग्जांपल हम लोगों ने एक मीटर की वायर ली, उस पर उस मटेरियल ऑफ वायर का पर यूनिट लेंथ कोई रेजिस्टेंस है। अब हमने क्या किया, उस वायर के एंड मतलब एक मीटर के बाद में भी थोड़ा सा रेजिस्टेंस लगा दिया। तो अब देखें तो टोटल लेंथ तो है वन मीटर, प्लस साथ में थोड़ा सा और भी उसमें रेजिस्टेंस ऐड हुआ। तो अगर हम देखा या दूसरे वे में ये देखा जाए कि वो जो रेजिस्टेंस है वो रेजिस्टेंस हम ऐसे सोच सकते हैं कि वो वायर है, उस वायर का रेजिस्टेंस ही था। तो टोटल इफेक्टिव लेंथ जो है उस वायर की वो और ज़्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है। तो एक्चुअल में जो लेंथ हम लोग यूज़ कर रहे हैं दैट इज़ इफेक्टिव, ठीक है। या जो भी चीज़ है हम लोगों ने बहुत बड़ी या ब्रॉड एरिया में या कोई बहुत बड़ा स्पेस ले लिया, बट उस बड़े स्पेस में से हम सिर्फ 60% ऑफ स्पेस ही यूज़ कर पा रहे हैं, तो उस टोटल एरिया का, टोटल स्पेस का इफेक्टिव स्पेस या इफेक्टिव एरिया जो है वो जो हम लोग यूज़ करते हैं वही चीज़ होती है। तो इसमें भी exactly this is the effective potential energy. Actual में कितनी पोटेंशियल एनर्जी है, एक्सप्रेशन वाइज नहीं, एक्चुअल में, ठीक है। तो हमारी इक्वेशन नंबर टेन जो हम लोगों ने टोटल एनर्जी की बात की थी, ठीक है, तो टोटल एनर्जी की बात की थी तो टोटल एनर्जी की वैल्यू क्या हो जाएगी? तो टोटल एनर्जी की वैल्यू हम लिख सकते हैं, so total energy will become किसकी, पार्टिकल की टोटल एनर्जी हो जाएगी that will be equals to E is equals to half of M, sorry half, half of M R dot square plus L upon twice of M R square plus V R. ये एक्चुअल टोटल एनर्जी थी, बट यहाँ पर हम लोगों ने ये जो पोर्शन है, ये जो राइट हैंड साइड में सेकंड और थर्ड टर्म है, इसकी जगह हम लोगों ने कुछ और लिख लिया, तो ये हो गया half of M R dot square plus इसकी जगह हम लोगों ने वी ई ऑफ आर लिख दिया, ठीक है। Let it be equation number third, यहाँ आ गई।
ठीक है। अब हमारे पास ये जो इक्वेशन आई, ठीक है, कौन सी इक्वेशन, सॉरी इसको बोल देते हैं इक्वेशन नंबर थर्ड और ये इक्वेशन नंबर फोर्थ आई। तो ये जो हमारे पास equation number third and equation number fourth आई, ये क्या बताती है कि अगर हमारे पास इफेक्टिव पोटेंशियल एनर्जी किसी भी पार्टिकल की है किसी भी central force प्रॉब्लम में, तो इससे, इन दोनों इक्वेशन से हम लोग क्या है कि फीचर्स ऑफ मोशन, कि मोशन किस तरह से हो रही है, कैसे हो रही है, वो सब हम लोग निकाल सकते हैं। ठीक है, तो आगे हम लोग यहाँ पर क्या है कि एक एग्जांपल कंसिडर करते हैं। अब हमारे पास एक पार्टिकल है, वो मूव कर रहा है। अब ये जो है एक पर्टिकुलर पॉइंट से डिस्टेंस आर है, राइट हैंड साइड में इंक्रीज हो रहा है किसी एक सेंटर पॉइंट से, और उसके बाद ये जो है ये टोटल एनर्जी है ई, टोटल एनर्जी ई, ठीक है। अब वो पार्टिकल की total energy conservative that means constant, और VE effective potential energy of the particle increase decrease हो रही है। तो हमने अज्यूम किया कि वो जो इफेक्टिव पोटेंशियल एनर्जी है वो कैसे वैरी हो रही है, इस तरह से आएगी, ऊपर गई एंड फिर ऐसे करके नीचे की तरफ गई, ठीक है। अब इसको हम लोगों ने क्या किया, अलग-अलग सेक्शन में, रीजन्स में डिवाइड कर दिया। यहाँ से यहाँ तक हमारा रीजन फर्स्ट हो गया, ये हो गया आर वन, ये जो रीजन है यहाँ तक ये हो गया region R two, sorry region two, और जो डिस्टेंस हो गया आर थ्री, are to, यहाँ तक जो है वो डिस्टेंस हुआ आर थ्री, ये रीजन हुआ थर्ड, एंड आर थ्री के ग्रेटर या उसके आगे जो है दैट इज रीजन फोर, और यहाँ से ये जो यहाँ तक का डिस्टेंस है that is half of mu R square. ये कहाँ से आता है ये हम लोग बार बाद में डिस्कस करेंगे। ये जो ऊपर की तरफ जा रहा है this is energy increasing order में, ये जो कर्व है ये effective potential energy VE represent कर रहा है, ठीक है। Effective potential energy decrease and increase हो रही है और total energy of the particle है वो इस तरह से कांस्टेंट जा रही है, ठीक है। तो अभी हम लोग आगे बात करते हैं कि अलग-अलग रीजन में जब पोटेंशियल वैरी हो रहा है या चेंज हो रहा है तो इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। अब हमारे पास हमने सबसे पहले लिया अज्यूम किया रीजन वन, ठीक है। अब रीजन वन को ध्यान से देखें तो हमारे पास रीजन वन से पहले हमारे पास ये जो एक्सप्रेशन इक्वेशन नंबर थर्ड थी, इक्वेशन थर्ड क्या बोलती है कि total energy E is equals to half of M R dot square plus V E V E R, sorry equation number fourth थी ये, हाँ equation number fourth, total energy E के बारे में बोल रही है, ठीक है। ये हो गया। तो हम बोल सकते हैं कि half of M R dot square will be equals to E minus V E, let it be equation number fifth. अब यहाँ पर क्या है कि जो कर्व है वो ऑसिलेट कर रहा है हमारे इसमें, तो वी जी, वी ई जो है इफेक्टिव पोटेंशियल एनर्जी ऑसिलेट हो रही है, अप एंड डाउन हो रही है, तो ये हो रहा है इट, और ये जो है it is a function of R. ये वाली जो हमारी जो लाइन है वो टोटल एनर्जी को रिप्रेजेंट कर रही है। अब रीजन वन में हमने देखा कि ये टोटल एनर्जी और वी ई है, तो वी ई जो है that is greater than E, E से बड़ा है, तो बोल सकते हैं कि जो काइनेटिक एनर्जी है, kinetic energy half of M R dot square जो है will be negative, will be negative, ठीक है। क्यों? क्योंकि काइनेटिक एनर्जी है ही नहीं, ये टोटल एनर्जी से ऊपर चलेगी, potential energy, effective potential energy total energy से भी ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली काइनेटिक एनर्जी से भी ज़्यादा होगी, तो काइनेटिक एनर्जी से ज़्यादा हुई दैट मीन्स वो नेगेटिव होगी, कम हो गई। But this is not possible in classically, classically kinetic energy कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती। तो ये क्या बताता है कि जो पार्टिकल है can not be, so particle can not be, can not be in region one. First region में पार्टिकल कभी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि classically electric, uh, kinetic energy negative नहीं हो सकती है, ठीक है। और जो है दैट मीन्स कि जो रीजन है r is equals to zero से r is equals to R one, इस पूरे रीजन में पार्टिकल क्या करता है, एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है। अब नेक्स्ट बात की हम लोगों ने, नेक्स्ट हो गया हमारा रीजन टू। अब रीजन टू है that is between R is equals to R one to R is equals to R two. That means यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा ये रीजन आ गया, ठीक है। अब इस रीजन में ध्यान से देखें कि ये जो एनर्जी है, total energy of the particle is always greater than effective potential energy. तो ई जो है it is greater than effective potential energy, ठीक है। तो हम ये बोल सकते हैं कि काइनेटिक एनर्जी है which is half of m r dot square, okay, that will be positive, that means kinetic energy होगी। तो बोल सकते हैं कि यहाँ पर पार्टिकल क्या है, एग्जिस्ट करेगा। तो इस केस में particle will exist in, uh, in this region, इस रीजन के अंदर पार्टिकल होगा। That means R one and R two के बीच एग्जिस्ट करेगा। अब यहाँ पर ध्यान से देखें कि at r is equals to R one and r is equals to R two, इन दोनों पॉइंट के ऊपर जो है काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू क्या हो रही है। इस पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू ज़ीरो, क्यों? क्योंकि यहाँ पर वो पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है, क्योंकि वी ज़्यादा हो रही है। और इस पॉइंट पे भी काइनेटिक एनर्जी है, क्योंकि यहाँ पर मिनिमम है, यहाँ से, अ, काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज हो रही है, और इस पॉइंट पे आने के बाद अगेन ये पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है, तो यहाँ पर kinetic energy, sorry, kinetic energy भी अगेन दोबारा ज़ीरो। तो दोनों पॉइंट्स पे काइनेटिक एनर्जी है वो ज़ीरो हो रही है, और इस डिस्टेंस के बाद काइनेटिक एनर्जी ज़ीरो हो गई, एंड बियॉन्ड दिस, इसके बाद क्या नहीं हो सकता कि possibility of existence of particle is not there. Beyond this possibility of particle is not there, particle इसके बाद नहीं हो सकता। तो ये बता रहे हैं कि अगर इनिशियली पार्टिकल आर वन और आर टू के बीच में है तो वो पार्टिकल इस रीजन से बाहर नहीं जा सकता, particle can not escape from this region. वो क्या करेगा, सिर्फ और सिर्फ the particle will oscillate in between R one and R two, it will oscillate in the region two. और ये जो पॉइंट है, point R one and R two, ये दोनों जो पॉइंट है, ये दोनों पॉइंट जो है उनको हम लोग टर्निंग पॉइंट्स बोलते हैं। इनको Turning points, point R one, points R one and R two are turning points, ठीक है। And the distance between R one and R two, distance between R one and R two जो है उसको एप्साइडल डिस्टेंस बोलते हैं। This is known as apsidal distance, ठीक है। ये था हमारा रीजन टू। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट रीजन थ्री के ऊपर। नेक्स्ट इज रीजन थ्री। अब रीजन थ्री को ध्यान से देखो तो ये जो रीजन थ्री है it is from point R two to R three. अब इस रीजन थ्री में क्या होगा कि ये जो रीजन थ्री है एग्जैक्टली सेम टू सेम है जैसे कि रीजन वन था, तो यहाँ पर भी existence of particle will not be there. तो रीजन थ्री जो है it is between R two and R three, it is same as region one and existence of particle is not there. क्यों? क्योंकि यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी से ज़्यादा है, इफेक्टिव पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा है, काइनेटिक से नहीं टोटल एनर्जी से भी ज़्यादा है, ठीक है। तो वहाँ पर जो है वो काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू नेगेटिव हो जाती है, जो कि क्लासिकल क्लासिकली पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट आता है हमारा लास्ट जो रीजन है, that is region number four, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं रीजन नंबर फोर की। अब रीजन फोर है, वहाँ पर जो है हमने अज्यूम किया, क्या अज्यूम किया कि ये जो इफेक्टिव पोटेंशियल एनर्जी का जो कर्व है वो एक्सटेंड हो रहा है, assume that V R extends up to infinity, ठीक है। मतलब वो सिर्फ और सिर्फ आगे ही जाती जा रही है। ये जो रीजन है ये सिर्फ यहाँ से आर दैट मीन्स आगे इन्फिनिटी की तरफ जा रही है, ठीक है। तो बोल सकते हैं कि और इस रीजन में जो इफेक्टिव पोटेंशियल एनर्जी जो है it is less than the total energy of the particle, ठीक है। और पूरे के पूरे डिस्टेंस में हर जगह ये केस ही एग्जिस्ट करेगा। तो इस सर्कमस्टांसेस में हम बोल सकते हैं कि मान लो पार्टिकल जो है जिसकी एनर्जी कैपिटल ई है वो इन्फिनिटी से वापस आ रहा है, ठीक है। जो पार्टिकल जो है यहाँ नहीं, इन्फिनिटी, यहाँ पर इन्फिनिटी है, इस इन्फिनिटी से वापस आ रहा है पार्टिकल, ठीक है। जब वो पार्टिकल वापस आ रहा है तो यहाँ पर आर की वैल्यू डिक्रीज हो रही है। जब आर की वैल्यू डिक्रीज हो रही है और वो पार्टिकल कहाँ तक पहुँचेगा, इस पॉइंट आर थ्री तक पहुँचेगा, ठीक है। अब जब आर थ्री पर पहुँचेगा तो इसकी जो ये काइनेटिक एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी आर थ्री पे क्या हो जाती है, ज़ीरो हो जाती है। दैट मीन्स कि वो जो पार्टिकल है वो आर थ्री पे आके रुक जाएगा और वो फोर्थ रीजन से थर्ड रीजन में एंटर करेगा ही नहीं, कि in between R two R three जा ही नहीं पाएगा, क्योंकि उसके पास काइनेटिक एनर्जी क्या हो गई, ज़ीरो हो गई। तो यहाँ से इस पॉइंट से that means R is equals to R three से the particle will return back and it will move back to the distance r is, is equals to infinity, ठीक है। इस फिनोमिना को हम लोग क्या बोलते हैं, स्कैटरिंग या collision at r is equals to R three, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि if particle moves from infinity, uh, towards infinity to towards R three, और एट आर थ्री क्या होगा, R is equals to R three पे क्या होगा, काइनेटिक एनर्जी है that will be equals to zero, so particle will not enter, particle will not enter region 3 and नहीं एंटर करेगा, it will be scattered back, okay, और it will collide and move back, ठीक है। तो अभी तक ये जो हम लोगों ने ये देखा कि किस तरह से जो है, अ, पार्टिकल की मोशन, पार्टिकल का मोशन जो है, पाथ या trajectory के बारे में बात करें तो वो हम लोग किस तरह से निकाल सकते हैं, मोशन और trajectory हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं विद दिस एक्सप्रेशन। फिर उसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, टोटल एनर्जी किस तरह से निकाल सकते हैं, तो टोटल एनर्जी जो है central force के अंदर कैरेक्टरिस्टिक्स, दैट मीन्स अगर मान लो पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी की बात करें, ठीक है, और उसके मूवमेंट देखें टूवर्ड्स डिस्टेंस आर, तो वो जो पार्टिकल है वो पार्टिकल जो है वो किस तरह से ऑसिलेट करेगा, पार्टिकल किस, किस तरह से मूव करेगा, और जैसे जैसे जो डिस्टेंस है स्टार्टिंग पॉइंट से इंक्रीजिंग आर की तरफ जब वो आगे की तरफ जाएगा तो हर एक रीजन में पार्टिकल किस तरह से बिहेव करेगा, एग्जिस्ट करेगा या नहीं एग्जिस्ट करेगा। पार्टिकल जैसे हमने रीजन वन में वो एग्जिस्ट नहीं करेगा, रीजन टू में वो अंदर ही ऑसिलेट करेगा, रीजन थ्री में भी वो एग्जिस्ट नहीं करेगा, बिल्कुल एग्जैक्टली सेम है वन और थ्री रीजन। और फोर्थ रीजन में क्या है कि हमने अज्यूम किया वो इन्फिनिटी की तरफ जाएगा, या अगर मान लो इन्फिनिटी से वापस आता है तो वापस जब वो आता है तो वो आर थ्री पर जब पहुंचता है तो इस पॉइंट से वो अंदर नहीं जा पाता। क्यों? क्योंकि इस पॉइंट पे आके काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू ज़ीरो हो जाती है, और जब काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू ज़ीरो हो गई तो वो आगे नहीं बढ़ पाएगा, और यहाँ से it will be scattered back, rebound हो जाता है, वापस चला जाता है। और वापस चले जाने को इसको स्कैटरिंग बोलते हैं या इसको कोलिजन भी बोलते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इस लेक्चर के लिए इतना सफिशिएंट है, आगे नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you.